दोस्तो जब हम हाईवे पर खड़े रहते हैं तब हमें अलग-अलग प्रकार की गाडिया देखने को मिलती है साथ ही उसके साथ अलग-अलग कलर की नंबर प्लेट भी होती है क्या आपको पता है कि नंबर प्लेट को अलग-अलग रंग देने के पीछे क्या कारण है नहीं जानते तो चलिए इस वीडियो के मद्धिम से जान लेते है अगर आप इस चानल पर नए हो तो चानल को सब्सक्राब करके घंटी दबाए और आल पर क्लिक करें दोस्तो ज़्यादातर गाडियों पर सफेद, पीली और हरे रंग की नंबर प्लेट होती है हमारे जैसे सर्व सादारन लोग खुद के इस्तिमाल के लिए गाड़ी खरी देंगे तब हमें गाड़ी पर लगाने के लिए सफेद रंग की नंबर प्लेट मिलेगी इसका मतलब यह होता है कि सफेद रंग की नंबर प्लेट का इस्तिमाल नीजी वानों के लिए किया जाता है पीले रंग की नंबर प्लेट कमर्शियल वानों को दी जाती है कमर्शियल वाहन यानि वो वाहन जिसका व्यावसाईक तोर पर उपयोग किया जाता है यानि जिससे हमें पैसे मिलते हो इसी वजह से ट्रक, टैंपो, टेक्सी जेसी भी जैसे वानूम पर पीले रंग की नंबर प्लेट लगी होती है दोस्तो हरे रंग की नंबर प्लेट देखने में तो उतनी खास नहीं लगती लेकिन ये इतनी अलग इसलिए बनाई है क्योंकि ये इलेक्टिक वाणों पर लगाई जाती है electricity पर चलने वाली गाडिया petrol diesel पर चलने वाली गाडियों जैसे ही दिखती है ऐसे में electrical वानों को अलग बताने के लिए उनकी number plate हरे रंकी होती है बीते कुछ सालों में electric वानों का चलन बढ़ा है इसी वजह से सडकों पर green number plate की कई वाडिया दिख रही है ऐसे ही छोटे और अमेजिंग वीडियोज के लिए चैनल को अभी सब्सक्राब करें